hanumannagar की बदहाली का असली जिम्मेदार कौन? नगर सेवक या महानगर पालिका? बेहाल जनता मांग रही हिसाब।
तर नगरसेवक काही दादा घेत नाही. वोटिंग आलं की हात जोडत येत आहे, ताई होटिंग द्या, ताई होटिंग द्या, ताई होटिंग द्या, ताई होटिंग द्या.
सर्वपेक्षा मोठी समस्या आहे हा डम्पिंग कचरा. रात्रभर लोकांना वास येते, रात्रभर झोप येत नाही, काही नाही.
जे ते नाव आता अधिकारी येतो, आम्ही असं करू तसं करू म्हणतात आणि त्यानंतर कुणी येत नाही करायला.
किधर करना आता ही नहीं तो कंप्लीट करके क्या फायदा.
नगरसेवककडे गेलतो आम्ही, फक्त हा हा करतो करतो बोलतात, पण कोणी इकडे येत नाही, फक्त इलेक्शनला येतात.
त्या hanumannagar मध्ये बिनवारस आहे, कोणी नगरसेवक काही काम करत नाही.
तस्वीर में दिख रहा ये इक्कीसवीं सदी के शहर Navi Mumbai का hanumannagar स्लम इलाका है, जो महानगर पालिका के नक्शे में प्रभाग क्रमांक इकहत्तर कहलाता है. यहाँ तकरीबन डेढ़ लाख की श्रमिक आबादी बसती है, जो टैक्स के रूप में मनपा को अपने खून पसीने की कमाई सिर्फ इसलिए देती है ताकि उन्हें स्वच्छ पानी, अच्छे गटर, स्वच्छ शौचालय एवं साफ सुथरी सुविधाएं मिल सकें। लेकिन इन्हें तो टूटे हुए और बदहाल गटर, गंदगी और कचरे का अंबार, पानी की भारी किल्लत और हर साल कई लोगों की जान लेने वाले खुले बिजली तार और खंभे मिल रहे हैं. सवाल यह है कि क्या जनता ने इसी नरक यातना के लिए अपना कीमती वोट और खून पसीने की कमाई टैक्स के रूप में दिया है? अगर नहीं तो फिर ऐसे चुनाव, ऐसे नगर सेवक और ऐसे मनपा प्रशासन की जरूरत भला क्या है?
सर्वपेक्षा मोठी समस्या आहे हा डम्पिंग कचरा. हा डम्पिंग कचरा पूर्वी कसं चाळीस पंचेचाळीस पन्नास वर्षापासून असेच आहे डम्पिंग. त्यामुळं लोकांना एवढा त्रास आहे, रात्रभर लोकांना झोप येत नाही किंवा पावसाळ्यामुळे लोकांच्या घरामध्ये किडे निघतात, त्यामुळे आजारी पडतात किंवा त्यांना आरोग्य जाणं लागते किंवा मलेरिया होतो किंवा निमोनिया होतो, काय अनेक त्रास आहे. तरी भरपूर या ब हा विषयामध्ये भरपूर पत्रव्यवहार केला, भरपूर तक्रारी केली, मग आतापर्यंत हा विषयावर आतापर्यंत कोणी का कारवाई केली नाही किंवा महापालिकेने लक्ष दिले नाही. साफसूफ वगैरे काय होत नाही. आता पण लोकं इथं संडासला बसतात, कचरा फेकतात आणि एवढी एवढी मोठी डम्पिंग आहे. आता रात्रभर लोकांना वास येते, रात्रभर झोप येत नाही, काही नाही, अनेक प्रॉब्लेम आहे.
बहुत तकलीफ है हम लोगों को गटर की वजह से, स्मेल आती है, मच्छर आते हैं, बच्चे बीमार पड़ते हैं, पानी की तकलीफ है. गटर बना दिए लेकिन गटर साफ करने के लिए कोई नहीं आता है, क्योंकि वहीं पे यानी सब कचरा भी डालते हैं गटर में और गटर में यानी गंदगी ज़्यादा ये होती है. जब बारिश होती है तो गटर का पानी पूरा ऊपर तक आता है, वो हमारे घर में यानी ये हो जाता है.
गटर का मच्छर मच्छर वो जो बीमारी आता है, कोई नहीं आता है। आता है तो बहुत दिन के बाद आता है, एक महीना दो महीना लगता है आने के लिए, छः छः महीने के बाद आते हैं। अभी बनाए तो गटरों को पूरा टूट भी गया।
पानी का हम लोग का टेंशन है, लाइट का टेंशन है, गटर का टेंशन है, मच्छर का टेंशन, सब मच्छर को धुआं वाला कभी नहीं आया कुछ और कुछ नहीं। इधर कोई नहीं आता, इधर पे किधर करना आता ही नहीं तो कंप्लेंट करके क्या फायदा, कोई नहीं आता इधर पे वाला नहीं आता, कोई नहीं आता।
ते महापालिका आता नगरसेवकला आम्ही विचारायला गेलं तर नगरसेवक काही दादा घेत नाही. होटिंग आलं की हात जोडत येत आहे, सगळं पॅन्ट भरू जे काही येत आहे, किचडा बोलत नाही, काय बोलत नाही. ताई होटिंग द्या, ताई होटिंग द्या, ताई होटिंग द्या, ताई होटिंग द्या. आता ता नगरसेवकच्या घरी गेल्यावर हां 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 करतो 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 असं सांगताय. ह्या मा आता तुर्बास्टरमध्ये किती व्यवस्था आहे, या हनुमाननगरमध्ये बिनवारस आहे, कोणी नगरसेवक काही काम करत नाही.
बताना जरूरी है कि लोक नेता गणेश नाइक Navi Mumbai को बेहतर सिटी बनाना चाहते हैं, लेकिन नगर सेवक हैं कि उनके विकास के मिशन में पलीता लगा रहे हैं। hanumannagar इसका उदाहरण है, जहां अब दस सालों से मेढ़कर परिवार का कब्जा है। पहले अमित मेढ़कर नगर सेवक रहे, अब उनके रिश्तेदार poojamedhakr नगर सेविका हैं, लेकिन हालत जस की तस है। पूर्व मंत्री ने अमित मेढ़कर को झोपड़पट्टी सुधार समिति का सभापति भी बनाया था, लेकिन मेढ़कर अपने वार्ड hanumannagar झोपड़पट्टी की हालत सुधारने में भी नाकाम रहे। फिलहाल जनता नाराज है और अपने टैक्स और वोट का हिसाब मांग रही है। जाहिर है जनता का यह गुस्सा अगले चुनाव में भारी पड़ सकता है।
जे ते नाव आता अधिकारी येतो, आम्ही असं करू तसं करू म्हणतात आणि त्यानंतर कुणी येत नाही करायला. कंप्लेंट केली, सहा अर्ज दिलेत मी मी स्वतःहून सहा अर्ज वेळेत लिहून देऊन पत्र विचारायला गेल्याच्यानंतर ते लोक नगरपालिकेमध्ये म्हणतात आम्हाला काय माहिती आता कुठेतरी हरवलं असून दुसरं लिहून आणा. म्हणजे बार बार का तेच गुलामगिरी करणार का त्यांची आम्ही?
हम लोग को जब घर बंधा ना, जब से हम लोग को तकलीफ है, हम बता बता के थक गए। गटर वाले थे कोई आते नहीं बनाने को। अभी परसों के दिन भी बताए थे, भी नहीं बनाए।
क्या फायदा, ये पूरा रास्ता ऐसे बना है, ये पूरा निकल गया है, बच्चे खेलते हैं यहाँ छोटे छोटे, यहाँ बहुत तकलीफ है। और पानी का तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम, पानी भी नहीं है यहाँ पे, हमको बहुत नीचे से पानी लाना पड़ता है एकदम।
पाण्याचे प्रॉब्लेम, गटराचे प्रॉब्लेम, गटर काढणारे कधी येणार नाहीत, त्यांना बोलवायला जावं लागतं महिन्यातून चार महिन्यातून गटर फुल झाल्यावर.
नगरसेवककडे गेलतो आम्ही तर पाण्यासाठी गेलतो, प्रत्येक गोष्टीसाठी जातो आम्ही, ते फक्त हा हा करतो करतो बोलतात, पण कोणी इकडे येत नाही, फक्त इलेक्शनला येतात तेवढं.
टीवी वन इंडिया ने इस मुद्दे पर कई बार स्थानीय नगर सेविका poojamedhakr और मनपा अधिकारियों से जवाब जानने की कोशिश की, लेकिन कोई भी कैमरे पर बोलने को तैयार नहीं है। सब लाखों करोड़ों के पिछले विकास कार्यों का हिसाब गिना रहे हैं, उद्घाटन का फोटो दिखा रहे हैं, लेकिन कैमरे में कैद hanumannagar की तस्वीरें उनके सभी दावों की पोल खोल रही है।
इस बीच शिवसेना नगर सेवक sureshkulkarni यहां लगातार जनसंपर्क में जुटे हैं। उनका दावा है कि जब यहां परिवर्तन होगा तभी hanumannagar की हालत सुधर पाएगी।
Navi Mumbai महापालिका एक नंबर पे आई है। आयुक्त को मैं बताऊंगा कि hanumannagar प्रभाकर इकहत्तर में जाके देखिए कि आप एक नंबर पे है कि जीरो नंबर पर है। वहाँ पे लोगों को पानी की सुविधा ही नहीं, रहने को एक्चुअली वो नरक है, नरक। hanumannagar एक नरक है, लोग नरक में रह रहे, तो इतना टैक्स लोग भर रहे, पानी का बिल भर रहे, क्या नहीं कर रहे लोग, तो भी लोगों को क्यों नहीं बिजली नहीं। आज दो सौ दो सौ तीस पोल है, उसमें से खाली पंद्रह पोल चालू है। हम महान जो हम लोग टैक्स भर रहे उसमें से महापालिका सुविधा दे रही, मगर ये सुविधा लोगों को hanumannagar में क्यों नहीं मिल रही? मैं ये जॉब आयुक्त को पूछ रहा हूँ, वार्ड ऑफिसर को पूछता हूँ, वहाँ के स्थानिक नगर सेवक को पूछता हूँ, क्यों नहीं दे रहे हो आप? तुर्बा स्टोर में इंदिरा नगर हो, अम्बेडकर नगर, गणेश नगर, जिस तरह हमारे शिवसेना के वरिष्ठ नेता सुरेश जी कुलकर्णी साहब ने जो लोगों को जो सुविधा दी है, वही सुविधा हम महापालिका से देना चाहते हैं।
Bureau report, T V one India.
Latest update और खबरों के लिए टीवी वन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।